Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. CUET under graduate section first में आप सभी का स्वागत है। हम यहाँ पर थोड़ा सा हिंदी भाषा के बारे में जानकारी लेकर के आए हैं कि CUET Hindi का पेपर आपको कैसे सॉल्व करना है और जिसके रेफरेंस में हमने यहाँ पर 2022 का सैम्पल पेपर सॉल्व कराना है, शुरू करेंगे। आगे बढ़ने के पहले वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर के आप व्हाट्सअप लिंक ज्वाइन कर लीजिए, जिससे कि आप लोग को ग्रुप का फ़ायदा मिल सके। तो ये हिंदी भाषा का पेपर है, 2022 का है। देखिए क्या स्कीम रहेगी आपके एग्जाम की। 50 प्रश्न आपको दिए रहेंगे और 50 प्रश्न में से आपको कोई भी 40 प्रश्न करने पड़ेंगे। ये हिंदी वाले छात्रों के लिए मैं बात कर रहा हूँ कि आपके पास जो लास्ट ईयर 2022 का स्कीम था उसमें आपको 22 प्रश्न, पचास, चालीस प्रश्न सॉल्व करने थे। अब देखिए कैसे क्वेश्चंस आएंगे। सबसे पहले देखिए आपके पास में ये क्या दिया है, ये आपके पास में एक गद्यांश दिया हुआ है, ठीक है ना। अब इस गद्यांश को आपको हल करना है, पढ़ना है। तो सबसे पहले ये पूरा गद्यांश रहेगा, आप इसको पढ़िए। बहुत ही आराम से, बहुत ही प्यारा पेपर आता है हिंदी का। हिंदी का पेपर आप बिगाड़ के आते हैं तो मतलब फिर तो आप अपने आप को CUET से बाहर समझ लीजिए, फिर कुछ होने वाला नहीं है, क्योंकि हिंदी का पेपर एक बहुत स्कोरिंग सब्जेक्ट है। मतलब ये, ये ऐसा सब्जेक्ट नहीं है जिसमें आप कुछ गंवा सकें, आपको इसमें प्राप्त ही प्राप्त करना है। अगर आपने इस पेपर को बिगाड़ दिया मतलब आप यकीनन CUET के बाहर हैं, फिर तो फिर आपको अच्छा कॉलेज नहीं मिल सकता। चलिए देखिए, तो ये आपके पास में गद्यांश दिए हैं। अब इस गद्यांश से रिलेटेड देखिए कितने क्वेश्चन दिए गए हैं। सबसे पहले पांच। तो एक आपको बस यही स्कीम लगेगी आपके पास में कि आपके पास एक गद्यांश रहेगा और इस गद्यांश से रिलेटेड आपको पांच प्रश्न दिए जाएंगे। बस इसके बाद फिर क्या आ जाएगा, इसके बाद फिर पद्यांश आ जाएगा आपके पास में, है ना। ये देखिए एक पद्यांश दिया रहेगा, पद्यांश आपको पढ़ना चाहिए, आपको आदत होनी चाहिए उसका अर्थ निकालने की, ओके। और अर्थ निकालने के बाद इसके भी पांच प्रश्न आपको दिए जाएंगे। ये देखिए छः सात आठ नौ दस, छः सात आठ और नौ, और ये दसवां सवाल, दसवां सवाल जो है आपको ये दिया गया है, ओके, ये आपको करना पड़ेगा। Then इसके बाद देखिए निर्देश, दिए हुए वाक्यों में रिक्त स्थान की पूर्ति के लिए चार विकल्प हैं और अब आपको चयन करना है। तो एक आता है आपको क्या है, चार विकल्प आपको दिए रहेंगे, है ना। आपको क्या करना रहेगा, चार विकल्प। तो पहले आपने देखा गद्यांश था, फिर आपके पास पद्यांश था। अब पांच क्वेश्चन आपको किसके रहेंगे, चार विकल्प के। ये देखिए पंद्रह तक, क्या ग्यारह से लेके पंद्रह तक। तो मैं बता देता हूं, चलिए देखिए कि क्वेश्चन दिया गया है कि सांप्रदायिकता जो है राष्ट्रीय एकता के लिए, भाई सांप्रदायिकता मतलब लड़ाई झगड़ा, मतलब क्या है, ये अभिशाप है। तो सांप्रदायिकता जो है राष्ट्रीय एकता के लिए क्या है, वो अभिशाप। अभिशाप वो किसका उल्टा होता है, वरदान का। वरदान का विलोम क्या होता है, अभिशाप होता है। क्वेश्चन नंबर बारह की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह, हैजा कैसा रोग है? भाई हैजा फैलता है, है ना, संक्रामक, एक से लेके दूसरे में फैलता है, इसलिए हैजा एक संक्रामक रोग है, तो संक्रामक बना लीजिए। अगला क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखिए, अथक परिश्रम और सतत चरम सीमा प्राप्त कर सकता है। देखिए देखिए अथक परिश्रम और सतत चरम सीमा प्राप्त कर सकता है। थर्टीन में आपको क्या लगाना पड़ेगा, मनमाने व्यवहार से, स्वभाव से, सभी ऑप्शन में देखिए क्या लग रहा है, व्यवसाय, व्यवसाय चरम सीमा प्राप्त कर सकता है, ठीक ना।
यस, मदर टेरेसा खाली स्थान संसार भर में फैला हुआ। मदर टेरेसा का क्या फैला हुआ है भाई? मदर टेरेसा जो थी, समाज सेविका थी, उनका क्या फैला हुआ है? यस फैला हुआ है। भगवान बड़े दयालु हैं, वह है ना, ये तो भाई बोलने वाली बात है, सब लोग जानते हैं कि भगवान बड़े दयालु हैं, है ना। वह नहीं, यहाँ वे आता है। भगवान के लिए सम्मानजनक बात करते हैं हम, वे सबकी सुनते हैं, है ना। भगवान बड़े दयालु हैं, वे सबकी सुनते हैं। तो ये थोड़ा सा आपको कहीं ना कहीं मेमोराइज करके जाना पड़ेगा। ये नहीं आ सकता यहाँ, आप नहीं आ सकता। कंफ्यूजन किसमें, वह में और वे में। तो आपने बोलचाल की भाषा में सुना होगा कि उनको वे बोला जाता है, ठीक है ना। अब चलिए अगला देखिए, उचित विलोम शब्द यहाँ पे बताना है। विलोम शब्द क्या होगा? देखिए तो स्थूल का विलोम शब्द बताइए। क्वेश्चन नंबर 16 जो है, स्थूल का विलोम शब्द बताइए। स्थूल का उचित विलोम शब्द क्या होगा? स्थूल मतलब होता है बहुत बल्कि, है ना, बल्कि काया, बहुत बड़ी काया को स्थूल काया बोलते हैं। तो स्थूल का होता है सूक्ष्म। स्थूल का क्या होता है? सूक्ष्म। भाई जड़, जड़ का विलोम क्या होता है? चेतन। तो जड़ का विलोम होता है चेतन, ओके। और घना, घना का विलोम क्या होता है? विरल होता है। घना का विलोम क्या होता है? विरल होता है। स्थूल का विलोम क्या होता है? स्थूल का विलोम होता है सूक्ष्म होता है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा? सूक्ष्म होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 17 पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 17 आ जाओ भाई, ये क्वेश्चन नंबर 17 हमारे पास आ चुका है। शोषक का विलोम बताना। शोषक, शोषक मतलब जो शोषण करता है, है ना। शोषक का विलोम जो होता है वो शोषण करता है। शोषण करने का उल्टा क्या होता है? पोषक। जो शोषण करे वो शोषक, और जो पोषण दे वो पोषक, ठीक है ना। और देख लो भाई, शोषित का विलोम क्या होगा? पोषित होगा। शोषित का विलोम क्या होगा? पोषित होगा। और पोषित का विलोम शोषित होगा। सेवक का विलोम क्या होता है? स्वामी। सेवक का विलोम क्या होता है? स्वामी। निषेध यानी कि जो मना हो, निषेध यानी जो क्या हो, मना हो। निषेध का विलोम क्या होता है? विहित। याद रखो, निषेध का जो विलोम होता है वो विहित होता है। निषेध का विलोम जो होता है वो विहित हुआ करता है ना। इसमें बहुत सारे लोगों ने अनिषेध लगाया था, अनिषेध नाम का कुछ नहीं होता है। निषेध का विलोम जो होता है वो होता है विहित, विहत भी नहीं, विहित होता है निषेध का विलोम, याद रखिएगा। अगला प्रतीची, भाई इसका विलोम तो किसी ने सुना ही नहीं होगा। प्रतीची का विलोम क्या होगा? प्राची। प्रतीची का विलोम जो होगा वो क्या होगा? प्राची। ओके, प्रतीची का जो विलोम होगा वो प्राची होगा, ठीक है ना। और देख लो भाई साहब, हम्म, और देख लो, ये दोनों आपस में एक दूसरे के विलोम है, पौवर्त और पश्चात, ये प्रवर्त और पश्चात एक दूसरे के विलोम है। तो ऐसे क्वेश्चन के लिए आपको थोड़ी सी तैयारी करनी होगी, है ना, वीडियोस वगैरह देखने पड़ेंगे या किताबें आपको पढ़नी पड़ेंगी इसकी, है ना। चलिए भाई अगला क्वेश्चन क्या है? आवर्त। तो आपने आवर्त का सुना होगा, अनावर्त, है ना। आवर्त का क्या होता है? अनावर्त। ये आवृत है, आवृत का क्या होता है? अनावृत, अनावृत, ठीक ना। रिजु का विलोम बताना आपको। रिजु, रिजु यानी सीधा, और सीधा का उल्टा क्या होता है? वक्र होता है। ओके, सीधा का उल्टा वक्र, तो रिजु का विलोम होता है वक्र। गौरव, गौरव का उल्टा क्या होता है? लाघव। गौरव का उल्टा क्या होता है? लाघव होता है, ठीक ना। एक सेकंड, हाँ, गौरव का उल्टा क्या होता है? लाघव होता है। लघु का दीर्घ होता है, लघु का क्या होता है? दीर्घ होता है। तो गौरव का पूछा गया तो लाघव होता है। चलो भाई साहब अब आगे है समुच्चारित शब्द, समुच्चारित शब्द आपको बताना है। एक समुच्चारित शब्द आपके सामने दिया गया है और आपको बताना है उस समुच्चारित शब्द में कि सही कौन सा है, ठीक ना। यस, हाँ, देखिए दिए गए समुच्चारित भिन्नार्थक शब्दों में से सही अर्थभेद के लिए आपको सही चुनाव करना है कि भैया कौन सा सही अर्थभेद दे रहा। अब्ज अब्द, अब्ज अब्द, देखो भाई ऐसा लग रहा है कि ये उर्दू शब्द हैं। अब्ज अब्द का मतलब क्या है? तो अब्ज, अब्ज क्या होता है? अब्ज का मतलब होता है कमल। अब्ज का मतलब क्या होता है? कमल। और अब्द का मतलब क्या होता है? अब्द का मतलब होता है वर्ष। तो ये हो गया कि इसका कॉम्बिनेशन होगा, अब्ज मतलब कमल, अब्द मतलब वर्ष, ये कमल और वर्ष का कॉम्बिनेशन है। देन अपर अपार, अपार तो आप लोग जानते होगे ना, अपर, अपर तो, अपर तो नहीं जानते होगे, अपार जानते होगे। अपर कलेक्टर है ना, इंग्लिश से थोड़ा सा जुड़ा हुआ है। तो अपर मतलब दूसरा, दूसरा, और अपार बड़ी अचानक नदी अपार, अपार यानी असीम, जिसकी कोई सीमा ना हो, असीम, तो ये भी हो गया। अंबुज, अंबुद, भाई अंबुज तो जानते होगे, अंबुज मिल गया आप लोग को। अंबुज क्या होता है बताओ, बताओ क्या होता है अंबुज, है ना। अंबुज का मतलब होता है समुद्र, अंबुज का मतलब होता है समुद्र। तो समुद्र पहला ऑप्शन देखते ही अपने टिक मार दिया। और अंबुद का मतलब क्या होता है? बादल, अंबुद मतलब बादल होता है। ऋतु, ऋत, ऋतु, ऋतु है ना, एक है ऋत और दूसरा है ऋतु। चलो तो आपको बताना है कि ऋत और ऋतु में कौन सा सही है। एक सेकंड रुक जाओ, थोड़ा सा ये टाइम लेता है, है ना, कुछ ज़्यादा ही टाइम ले लिया भाई। चलो तो ऋत ऋतु क्वेश्चन नंबर 26 का है, ऋत ऋतु बताना है आपको। 26 दोनों ही समुच्चारित शब्द हैं। ऋत का मतलब होता है सत्य और ऋतु का मतलब होता है मौसम, तो इसका आंसर होगा बी। ऋत का मतलब होता है सत्य और ऋतु का मतलब होता है मौसम, तो सत्य और मौसम है ना। बढ़िया पेपर है, बहुत मजेदार पेपर, देख लो नई नई बातें आप लोग को पता चल रही हैं। ऋत का मतलब होता है सत्य, अब कहाँ ऋत पढ़ने को सत्य मिलता है, तो थोड़ा सा स्टडी आपको करनी पड़ेगी। ओके, आपको थोड़ा सा समय देना पड़ेगा हिंदी को, आपको किताबें खोलनी पड़ेंगी। उपमान उपकार, उपकार तो मतलब होता है भलाई, लियो भाई मगर फंस गया इसमें, भलाई इसमें भी है और भलाई इसमें भी है। तो उपमान, उपमान आपने पढ़ा होगा, कब पढ़ते हो? जब उपमेय अलंकार पढ़ते हो तो उपमान पढ़े होगे, उपमेय की उपमान से करी जाती है, तो तुलना, उपमान का मतलब क्या होता है? तुलना, है ना, उपमा देना किसी को, है ना, तुलना करना। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? इसका आंसर 27 का होगा सी। चलो अगला देखो, कृतज्ञ, कृतघ्न, ये बहुत कंफ्यूज करता है, कृतज्ञ, कृतघ्न। तो कृतज्ञ का मतलब क्या था? उपकार मानने वाले को कृतज्ञ बोलते हैं और उपकार ना मानने वाले को कृतघ्न बोलते हैं। तो इसका आंसर 28 का ए होगा, कृतघ्न यानी कि उपकार मानने वाला और उपकार ना मानने वाला, जिसको एहसान फरामोश भी बोलते हैं, उसको बोलते हैं कृतघ्न। चलो अगला क्वेश्चन नंबर नाइन ट्वेंटी नाइन है भाई, ट्वेंटी नाइन है ना, ट्वेंटी नाइन क्वेश्चन नंबर है। कृपण कृपाण, कृप, कृपण और कृपाण का बताना है, है ना, कि क्या होगा। तो कृपाण तो आपने सुना होगा, है ना, कृपाण आपने सुना होगा, सरदारों में कृपाण लेकर चलते हैं, तलवार लेकर चलते हैं, है ना। और कृपण क्या होता है, एक तो तलवार हो चुका है तो मतलब यही होगा, है ना, इसका आंसर बी ही होगा क्योंकि इसमें आ चुका है, इसके साथ में तलवार आ चुकी है, कृपाण एक ही ऑप्शन में है, है ना। तो करेक्ट आंसर कृपाण किसमें यूज, सरदार छोटी सी तलवार लेके चलते हैं ना वो लोग, छोटी सी नहीं काफ़ी बड़ी रहती है, उसको कृपाण बोलते हैं, ठीक ना। और सरदारों के कुछ नियम होते हैं उसमें भी उनको बोला जाता है कि कृपाण रखते हैं। और कृपण क्या होता है, कृपण का मतलब होता है कंजूस, है ना, कहते हैं वह बहुत कृपण व्यक्ति है, कंजूस है। अब आ जाओ भाई साहब मुहावरे में, ठीक है ना। तो कितने क्वेश्चन हो गए हमारे पास देख लो, इतने शब्द हो गए हमारे पास शब्द भेद के, एक दो तीन चार, कितने सारे हो गए देख लो, बहुत सारे हो गए, ठीक है ना। अब इसके बाद आ जाओ मुहावरे। मुहावरे भी आते हैं, मैंने बताया था कि मुहावरे कर लो भाई साहब, है ना। इसमें मैं जब मैंने बताया था वाक्यांश के लिए एक शब्द भूल गया था मैं, तो यहाँ पर एक चीज़ और लिख लो भाई साहब, मुहावरे भी आता है सिलेबस में, मुहावरे है, मुहावरों को पहचानने के लिए इस्तेमाल हुआ करता है। आ जाओ देखो, बालू से तेल निकालना, बालू से तेल निकालना का मतलब क्या होता है, असंभव काम भाई साहब, बालू से तेल निकाल लेता है भाई साहब, है ना। आईएएस की परीक्षा निकालना बालू से तेल निकालने के समान है, असंभव कार्य करना, बहुत ही कठिन कार्य, बहुत कठिन कार्य, ना के बराबर होने वाला। चलो भाई अगला मुहावरा देखते हैं। अगला मुहावरा बाछें खिलना। बाछें खिलना का मतलब होता है अत्यंत प्रसन्न होना, विदेश से लौट कर पिता से मिलते हुए बेटे की बाछें खिल उठी, है ना, मतलब कि अत्यंत प्रसन्न होना, बिल्कुल गदगद हो जाना, उसको कहते हैं हम बाछें खिलना। अगला निन्यानवे के फेर में पड़ना। लियो भाई साहब, निन्यानवे के फेर में पड़ना, पड़ गए बेटा निन्यानवे के फेर में, मतलब धन संग्रह की चिंता में पड़ना। जो निन्यानवे के फेर में पड़ता है मतलब कि धन संग्रह की चिंता में पड़ना, मोह माया में पड़ना, धन संग्रह की चिंता में पड़ना। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री आ गया है, खग जाने खग ही की भाषा, ठीक है ना, यस, खग जाने खग ही की भाषा, तो इसका मतलब सांप के पैर सांप को ही दिखाई देते हैं, या जिसकी जो स्थिति होती है वो वही समझता है, ठीक है ना। मतलब समान प्रवृत्ति के लोग एक दूसरे को सराहते हैं, खग जाने खगरी की भाषा, सभी को देख करके इसका बहुत सारे लोग ये समझेंगे कि पक्षी ही पक्षी की भाषा स्वयं समझते, नो, है ना। समान प्रवृत्ति के लोग एक दूसरे को सराहते हैं। ये एक मैं कोई साधु वाला पाठ पढ़ रहा था तो उसमें आ रहा था खग जाने खग ही की भाषा, मतलब कि साधु ही एक साधु ही दूसरे साधु की स्थिति को समझ सकता है। ऐसे ही तो समान प्रवृत्ति के लोग एक दूसरे को समझ सकते हैं। अगला, नीचे लोकोक्ति और उसके अर्थ दिए गए हैं, गलत अर्थ वाली, लो भैया बताना है आपको, गलत अर्थ वाली लोकोक्ति बतानी है।
थर्टी फोर क्वेश्चन चल रहा है, ठीक है ना। तो आगे नाथ न पीछे पगहा, बिल्कुल सही बात है भैया, बंधनहीन, ठीक है ना, बंधनहीन। ओस चाटे प्यास नहीं बुझती, संगठित होना, नहीं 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 नहीं, बिल्कुल नहीं। ओस चाटे प्याज नहीं बुझती का मतलब कि आवश्यकता से कम वस्तु से आप अपनी पूर्ति नहीं कर सकते हो। अब ओस चाट के कहाँ कहाँ प्यास बुझेगी, ठीक ना। तो ओस चाटने से मतलब ओस जो है बहुत छोटी चीज़ है और प्यास बुझाने के लिए आपको बड़ी चीज़ चाहिए, मतलब कि ए, कम वस्तु से आवश्यकता की पूर्ति नहीं होती है, कम वस्तु से आवश्यकता की पूर्ति नहीं होती है। अगर एक टकसाल के, टकसाल क्या होता है, सिक्के बनाने वाली मशीन जो ढालती है, तो एक टकसाल मतलब कि एक कह लो एक ही थाली के चट्टे बट्टे या सब एक जैसे हैं, है ना। अंधे आंख के अंधे गांठ के पूरे, आंख के अंधे गांठ के पूरे, मतलब कि आंख के तो अंधे हैं मतलब मूर्ख हैं, मगर गांठी भरी हुई है मतलब धनवान है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, बी। बी जो है गलत हो रहा है ना, हाँ <clears throat> ठीक है ना। <clears throat> चलो ये हो गया। अगला, अगला क्वेश्चन। अच्छा, जैसे आपको मैं बोलूं कि ओस चाटे प्याज नहीं बुझती है का एक आप वाक्य में प्रयोग करो, ठीक है ना। तो इसका मैं कैसे कह सकता हूं कि राहुल ने अपने पिता से मोटरसाइकिल के लिए पचास हजार रुपये मांगे, मगर राहुल के पिता ने उसे पाँच हजार रुपये दे दिए। इस पर राहुल ने कहा, ओस चाटने से प्याज नहीं बुझती पिताजी, कम से कम तीस चालीस हजार रुपये तो दे दीजिए तो मैं मोटरसाइकिल खरीद सकूं। समझ गए ना। ऐसे ही इसको मुहावरे का इस्तेमाल आप अलग-अलग जगहों पर कर सकते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है। हम्म, निम्न प्रश्नों में से वाक्यांशों अनेक शब्दों के स्थान पर एक शब्द दिया गया, तो मतलब कुल मिला के अनेक शब्दों के स्थान पर एक शब्द आपको बताना है, है ना। तो कौन कौन से शब्द होंगे अनेक शब्दों के स्थान पर, आइए देखते हैं। बहुत ही सिंपल सवाल, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है ये। तो ईश्वर को नहीं मानने वाला क्या कहलाता है भाई? नास्तिक कहलाता है। ईश्वर को नहीं मानने वाला नास्तिक कहलाता है। इसमें क्या दिया? अविश्वासी जिस पर विश्वास न किया जा रहा हो, अधर्मी जो धर्म के काम ना करता हो, दुराचारी जो गलत आचरण करता हो, ये हो गया। ईश्वर पर विश्वास करने वाला क्या होता है? आस्तिक होता है। पेट की अग्नि, जो पेट में लगती है अग्नि बहुत जोर की, है ना, उसको हम क्या बोलते हैं? उसको हम बोलते हैं जठराग्नि, जठराग्नि बोलते हैं उसको, है ना। जो पेट में कहते हैं भूख लगी, चूहे कूद रहे हैं पेट में, तो उसको बोलते हैं जठराग्नि। अब भैया ये बाकी वाली अग्नि, दावाग्नि क्या होती? जंगल में लगने वाली आग को दावाग्नि बोलते हैं। समुद्र में लगने वाली आग को बड़वाग्नि बोलते हैं, ठीक ना। और पाचन शक्ति कमजोर होने को बोलते हैं मंदाग्नि। क्या बोलते हैं? मंदाग्नि। और पेट में लगने वाली आग जो है जठराग्नि। दिशाएं ही जिसके वस्त्र हैं, दिशाएं जिसके वस्त्र हैं उनको क्या बोलते हैं? दिगंबर, है ना।
हाँ, दिग अंबर जो अपने वस्त्रों के रूप में, दिग यानी दिशा, दिक, दिक अंबर, दिशा को अपने अंबर के रूप में, वस्त्र, अंबर यानी वस्त्र के रूप में धारण करने वाला दिगंबर, ठीक है ना। यस, दिशाओं को अपने वस्त्र के रूप में धारण करने वाला दिगंबर। फिर क्या, विश्वंबर यानी विश्व का पालन पोषण करने वाले भगवान विष्णु, विश्व का पालन पोषण करने वाले भगवान विष्णु, ठीक है ना। यस, तो यहाँ पे ये हो गया, ठीक है ना। कौन सा समास आता है शायद देख लेना, बहुव्रीहि समास आता है। जब दो का तीस, तीसरे में दिया जाए तो बहुव्रीहि समास बनता है, दिगंबर। हम्म, अगला क्या है, पैगंबर, धर्म संप्रदाय। ये तो पैगंबर यानी किसी धर्म या संप्रदाय का प्रवर्तक। पैगंबर का मतलब ये नहीं समझ लेना कि मोहम्मद साहब, मोहम्मद साहब पैगंबर में से एक थे। पैगंबर हर धर्म में होते हैं, ठीक है ना। किसी धर्म या संप्रदाय के जो प्रवर्तक होते हैं, जो उस धर्म को लाते हैं, जो स्टार्ट करते हैं, उसको हम बोलते हैं प्रवर्तक, ठीक है ना। और भैया क्या, दिक्पाल, दिक्पाल यानी कि दिशाओं का पालन करने वाला। कितनी दिशाएं होती हैं? दस दिशाएं, दस दिशाओं का पालन करने वाला। गुरु के समीप रहकर शिक्षा ग्रहण करने वाले को क्या बोलते हैं? गुरु के समीप रहकर शिक्षा ग्रहण करने वाला, एक शब्द बताना है आपको, बता दो। गुरु के रहकर शिक्षा ग्रहण करने वाला बहुत लोगों ने बोला है गुरुकुलवासी, बट गलत होता है, अंतेवासी। गुरु के समीप रह करके अंतेवासी, गुरुकुल में रह करके गुरुकुलवासी, छात्रावास में रह करके छात्रावासी, आश्रम में रह करके आश्रमवासी। बहुत सी भाषाओं को जानने वाला, बहुत सी भाषाओं को जानने वाला क्या होता है? बहुभाषाविद होता है। जानने वाला यानी बहुभाषाविद। बहुत सी भाषाओं में बोलने वाला बहुभाषा भाषी, ये बोलने वाला होता है। बहुभाषावासी यानी बोलने वाला, ठीक ना। अनेक विषयों का ज्ञान रखने वाला बहुश्रुतु, बहुश्रुत, श्रुत, बहुश्रुत जो होता है, बहुश्रुत जो होता है वो बहुत से विषयों का ज्ञान रखने वाला होता है। बहुदर्शी है ना, बहुदर्शी यानी बहुत अधिक जानने वाला, बहुत अधिक ज्ञान रखने, जानने वाला। बहुदर्शी यानी बहुत अधिक जानने वाले को हम क्या बोलते हैं? उसे बहुज्ञ भी बोलते हैं, बहुज्ञ, बहुज्ञ भी बोलते हैं, बहुदर्शी भी बोलते हैं। चलिए, निम्न में से शुद्ध वचन का चयन करना है आपको, तो शुद्ध वचन का चयन करना है। बाल पक जाने से कोई अनुभवी नहीं हो जाता है ना। निम्न में से शुद्ध वचन का चयन कीजिए। बाल पक जाने से कोई अनु, अनुभवी नहीं हो जाता, बिल्कुल सही बात है, शुद्ध वचन है, सत्य वचन है। बाल पक जाने से लोग अनुभवी हो जाते हैं, बिल्कुल गलत। बाल पक जाने से ही लोग अनुभवी होते हैं, ये भी गलत है। बाल पक जाने से लोगों का अनुभव बढ़ता है, अरे भैया कैसी बात करते हो, है ना। आंसर इसका ए है कि बाल पक जाने से कोई अनुभवी नहीं हो जाता। तो ऐसे आपको शुद्ध अशुद्ध वचन छांटने हैं। अगला क्वेश्चन देख लो भैया, इसको थोड़ा बड़ा कर दें क्योंकि क्वालिटी थोड़ी सी गड़बड़ है, तो बड़ा कर दिया जाए।
चलिए, निम्नलिखित में से शुद्ध वचन का चयन कीजिए, है ना। कृपया खुल खुल, कृपया करके खुले पैसे दें, कृपया खुले पैसे देने की कृपा करें, कृपया खुले पैसे दें, है ना, और कृपया करके खुले पैसे देने की कृपा करें। बताइए इसमें सबसे सही आपको क्या लग रहा है, है ना। तो कृपया करके, अब देखो कृपया करके फिर कृपा लिखा है, हो नहीं सकता। कृपया करके फिर कृपा लिखा है, हो नहीं सकता है। कृपया करके खुले पैसे दे, ये भी गलत है। कृपया खुले पैसे दें, सीधी सीधी बात है, बहुत कम शब्दों में आप कह दिया कृपया। देखो कृपा करके कृपा दो बार क्यों लगा रहे हो भाई, एक ही बात बोलो ना, कृपया खुले पैसे दें, है ना। और कृपया बोल दिया तो करके बोलने की कोई जरूरत नहीं है, कृपा बोलोगे तो अपने आप सामने वाला करेगा, ठीक है ना। चलो अगला क्वेश्चन नंबर 43, हाँ क्या कह रहा आपको कि निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य, चिड़िया ने दनादन पांच दाना चुग गई, चिड़िया दनादन पांचों दाने चुग गई, चिड़िया दनादन पांच दाना चुग लिए, चिड़िया दनादन पांच दाना, भाई पांचों दाने चुग गई। बी आंसर सही है इसका, पांचों दाने चुग गई। चलो, भारत ने चंद्रयान टू, देखो देख के बताओ क्या होगा। क्वेश्चन नंबर 44, भारत ने चंद्रयान टू लॉन्च किया है, ये है व्याकरण रूप से बोलने के लिए, बाकी लॉन्च की है, लॉन्च किए हैं, लॉन्च किया है, भारत एक वचन है, लॉन्च किया है। क्वेश्चन नंबर 45, अशुद्ध वाक्यों का चयन कीजिए। पुलिस द्वारा डाकुओं का पीछा किया गया, देश की वर्तमान हम मौजूदा हालत ठीक नहीं है, मैं पुस्तकालय नित्य समय पर पहुंचता हूं, है ना, तुम चिंता मत करो, मैं कोई ना कोई रास्ता निकालूंगा। क्वेश्चन नंबर 45 का बताइए करेक्ट आंसर क्या है। हम्म, तुम चिंता मत करो, मैं कोई ना कोई रास्ता निकालूंगा, तुम चिंता ना करो लिखा है, ये गड़बड़ हो गया, ठीक है ना। मैं पुस्तकालय नित्य समय, अरे भैया नित्य लगा दिया है और समय लगा दिया है, ये क्या बात हुई, नित्य के साथ समय नहीं आएगा। देश के वर्तमान मौजूदा असत्य अशुद्ध शब्द पहचानना है, अशुद्ध देश की वर्तमान वर्तमान के बाद मौजूदा लगा रहे हो, ये तो महागलत है, तो करेक्ट आंसर क्या होगा, ये होगा। पुलिस द्वारा डाकुओं का पीछा किया गया, ये भी सही है। मैं पुस्तकालय में नित्य समय पर पहुंचता हूं, ओके, नित्य समय मतलब कि रेगुलर है, ये भी सही हो जाएगा। ओके, तुम चिंता ना करो, वैसे मत करो आएगा मगर फिर भी कोई दिक्कत नहीं है, तुम चिंता मत करो मगर कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ना की जगह। तो इसमें पूछा गया अशुद्ध बताना है, तो अशुद्ध बी एक ही दिख रहा है सबसे ज़्यादा अशुद्ध, तो करेक्ट आंसर इसका बी ही होगा। हम्म, अगला, अगले में जो आपको है, अगले में आपको बताना है कि इनको क्रम में आपको लगाना है, ठीक है ना। हाँ, क्रम में लगाना है आपको कि क्रम में आपको व्यवस्थित करना है, ये दिए गए हैं। बुद्धिमान के पास थोड़ा सा धन बढ़ता रहता है हो तो भी वह काम करने करते हुए स्वयं के द्वारा वह दक्षता पूर्वक सर्वत्र प्रतिष्ठा प्राप्त कर लेते हैं। चलो, तो क्या करोगे इसमें? इसमें है बुद्धिमान के पास थोड़ा सा धन हो तो, मतलब पहले आएगा, पहले आएगा इसका थोड़ा सा धन, रा आएगा सबसे पहले, तो रा सबसे पहले ये, तो इसका आंसर ए बन जाएगा। बाकी कुछ करने की जरूरत आपको है नहीं, सीधे आपने देख लिया बुद्धिमान के पास थोड़ा सा धन हो तो वह भी, है ना, हो तो वह भी, है ना, तो इसके बाद क्या आ जाएगा, सबसे पहले इसमें क्या आएगा, इसका आंसर आएगा रा सबसे पहले आएगा, तो एक आंसर, फिर या आ जाएगा, या क्या है, यह भी बढ़ता रहता है, वह भी बढ़ता रहता है, बुद्धिमान के पास थोड़ा धन भी बढ़ता रहता है। अगला क्वेश्चन देखो, पुरुषार्थ उसी में है, चार ऑप्शन दिए, जो संकट निर्णय लेने की घड़ी में वो कोई संकोच नहीं करता, पुरुषार्थ उसी में है, बताओ इसको एडजस्ट करो, पुरुषार्थ उसी में है, तो पहला क्या आएगा, जो संकट, मतलब पहले ये आएगा या, तो या में ये भी है, या में ये भी है, तो ये कट गया, ये कट गया। अब फिर इसके बाद देखो जो संकट की घड़ी में ला आएगा, तो या के बाद ला आएगा, है ना, तो इसका आंसर क्या होगा, बी होगा। संकट की घड़ी में निर्णय लेने से बचता नहीं, ऐसा कुछ आया। पुरुषार्थ करने, चलो अगला बताओ, पुरुषार्थ करने पर जपने वालों को दरिद्रता नहीं होती, मौन होने से कलह नहीं होता, पाप नहीं लगता और जगने वाले के निकट भय नहीं आता। पुरुषार्थ करने पर, हम्म, पुरुषार्थ करने पर दिया गया है कि पुरुषार्थ करने पर, पुरुषार्थ करने पर यानी कर्म करने पर क्या नहीं होता, दरिद्रता नहीं होती, दरिद्रता। तो भैया सबसे पहले इसमें रा आएगा, है ना, रा वाला ऑप्शन देखो कौन सा है, पुरुषार्थ करने पर दरिद्रता नहीं होती है, तो रा वाला ऑप्शन देख लो कौन सा है। हाँ, रा वाला ऑप्शन जो है सी ऑप्शन है, तो करेक्ट आंसर इसका क्या हो गया, सी हो गया। हाँ, तो रा वाला ऑप्शन सी वाला है, तो करेक्ट आंसर इसका क्या हो गया, सी हो गया। 48 क्वेश्चन हो चुके अपने, है ना, रा में एक ही ऑप्शन है, तो बाकी कुछ देखने की जरूरत ही नहीं है, काय को देखना आगे, सीधे आपने पहला चीज देख लिया। चलो अब आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन देखिए। हम्म, जो मनुष्य दूसरों की जीविका, जीविका है, हाँ देखो, जो मनुष्य दूसरों की जीविका कराते हैं या और मित्रों से, दूसरों की स्त्री पति से वियोग हैं, है ना, भेदभाव उत्पन्न करते हैं, नाश करते हैं, मेरे को लग रहा है कि इसमें वा से स्टार्ट होगा, वा से, है ना, जो मनुष्य दूसरों की जीविका से नाश करते, तो सबसे पहला इसमें ऑप्शन वा आएगा, तो वा वाला कौन सा है, डी ऑप्शन है, कुछ आगे देखने की जरूरत नहीं है, सीधे डी वाला ऑप्शन आएगा, है ना।
चलो अगला देखो, मानव जीवन का उद्देश्य क्या है? मानव जीवन का उद्देश्य उपाय परमार्थिक भाव और उसकी सिद्धि आत्मदर्शन है मुख्य एवं एकमात्र जीव मात्र की सेवा करना। देखो ये थोड़ा सा कंफ्यूजन कर रहा है, एक ये है और एक ये है, मतलब थोड़ा सा हमको पढ़ना पड़ेगा। मानव जीवन का उद्देश्य आत्मदर्शन है और उसकी सिद्धि का उपाय, उसकी सिद्धि का मुख्य एवं एकमात्र उपाय परमार्थिक भाव से जीव मात्र की सेवा करना। मतलब ये जो छठवां है जीव मात्र की सेवा करना, वो लास्ट में आएगा, है ना। उपाय और परमार्थिक भाव लास्ट में आएगा, तो या सबसे लास्ट में है और मानव जीवन का आत्मदर्शन ला सबसे पहले है, ला सबसे पहले है। तो इसका आंसर क्या होगा? ए हो जाएगा इसका आंसर, ठीक है ना। तो पचासवें का आंसर क्या हो गया? ए हो गया है। तो इस तरीके से आप जो है इसको कर सकते हैं, आप इसका आंसर निकाल सकते हैं। बाकी रहे ये आंसर्स आप लोग देख लीजिए, अगर आप लोग इसको हल करना चाहते हैं तो ये इसके आंसर्स रहे, आप इसको इस तरीके से हल कर सकते हैं, ठीक है। इसको इस तरीके से आप हल कर लीजिए।